हेलो फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? तो बहुत दिन के बाद मैं सुबह सुबह साढ़े तीन घंटा योगा की हूँ, पूरे फिफ्टी टाइम्स आज सूर्य नमस्कार की हूँ। तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ सेवई बेटी के फरमाइश पे। तो पूरे एक महीने के बाद समझिए तो दूध मेरे घर में आया। मैं दूध लाना ही बंद कर दी क्योंकि मुझे और मेरे बेटे को दूध से प्रॉब्लम, मेरा हस्बैंड को तो दूध पसंद ही नहीं। तो सोची चलो दूध ही बंद कर देती हूँ। तो दूध लेकर के आई, बेटी जिद कर रही थी कि मम्मी सेवई खाना है। तो नाश्ते में मैं आज सेवई बना रही हूँ। तो मेरा नाश्ता तो आप लोग जानते ही कि मैं पपीता खाती हूँ और मेरे हस्बैंड कुछ और नाश्ता करेंगे, कर ही लिए हैं, लेकिन उनका नाश्ता वो क्या किए हैं उसका मैं ब्लॉग बनाई, वो मैं आपको बाद में दिखाऊंगी। बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बिहारी स्टाइल है। आप चाहे तो कम समय में अगर आपको कुछ नाश्ता हेल्दी खाना है तो आप ये रेसिपी ट्राई कर सकते हैं। मैं इसी ब्लॉग में आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो पहले मैं यहाँ पे आपको दिखा रही हूँ कि मैं यहाँ पे सेवई बना रही हूँ, भूंज रही हूँ। बिना ऑयल का मैं इसको भूंजी हूँ क्योंकि मेरी मम्मी ना हल्का रिफाइन या फिर घी इस्तेमाल करती भूंजने में, पर मैं ज़्यादातर कोशिश करती हूँ कि मैं रिफ़ाइन अवॉइड करूँ। तो बता दूँ, लास्ट ईयर तो सिर्फ एक लीटर रिफाइन ऑयल यूज़ की थी, ये तो मैं आप सभी को बताई हूँ। दूध उबल गया है तो मैं डाल दी सेवई। अब इलायची डालने का टाइम था, बिना इलायची डाले तो बनता नहीं है सेवई, किसी को पसंद नहीं आता। तो मेरी बेटी इंजॉय कर रही थी, इलायची मैं कूट रही थी ना उसकी आवाज़ को, तो मैं भी इसके साथ इंजॉय कर रही थी। तो मेरे हस्बैंड चीनी लेकर के आए हैं, तो चीनी भी मैं अब खाना छोड़ रही हूँ। तो आप लोग को पता है ना, मैं शाम में बस एक टाइम ब्लैक टी में एक चम्मच चीनी डाल करके चाय पीती थी, तो आज से मेरा वो भी बंद हो गया क्योंकि मैं अपना ना डेली रूटीन रात को ही तय की हूँ। आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि मैं डेली रूटीन क्या तय की हूँ। बहुत ही टफ है, इसलिए मैं सोची कि कम से कम मैं पाँच दिन उसको पूरी तरह से फॉलो कर लूँ। अगर पाँच दिन मैं पूरी तरह से फॉलो कर लूँ, कोई एक चीज़ भी मिस ना हो, तब जा कर के मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ। क्योंकि रूटीन बनाना बहुत ईजी होता है, लेकिन उसको फॉलो करना बहुत ही मुश्किल होता है। तो उसी के अकॉर्डिंग आज मैं साढ़े तीन घंटा सुबह योगा की हूँ, लेकिन शाम में आधा घंटा ज़रूर करूँगी क्योंकि मेरे रूटीन के हिसाब से चार घंटा मुझे योगा करना है। तो सवेरे बन गया है, दोनों बच्चों को दे दी। आदि को दूध का आइटम खाना मना है, लेकिन उसको मन कर रहा था, लालच आ रहा था, बोले कि चलो बहुत टाइम के बाद उसको दूध आइटम दे देते, लगभग दो तीन महीना के बाद उसको दूध का आइटम दे रहे हैं। ऐसा मतलब दो तीन महीना में एक बार कभी उसको खाने के लिए दे देते। बच्चा है ना, तो इतना भी मन नहीं मानना चाहिए। बहन को खाते हुए देखिएगा और सोचिएगा कि मम्मी मुझे ही नहीं दे रही है, तो इसीलिए देखिए हस्बैंड जो अपने लिए नाश्ता रेडी किया ना, वो मैं आपको दिखा रही हूँ। ये बिहारी स्टाइल है। तो आप तो जानते हैं कि सरस्वती पूजा के दिन ये प्रसाद बनाया जाता है बिहार, यूपी तरफ, बंगाल तरफ। तो वही उनको खाने को मन कर गया था, तो चूड़ा उन्होंने, हम लोग चूड़ा बोलते हैं, आप लोग पोहा बोलते होंगे, उसको धो लिए हैं और उसके बाद वो गुड़ काट रहे हैं। तो गुड़ बहुत ही कड़ा है, मुझे भी तोड़ने में बहुत दिक्कत होता है।
तो काट ली, उसके बाद उसमें वो केला छोटा छोटा कट करके वो डाल रहे हैं और उनको एप्पल भी डालना है तो एप्पल भी लेकर के आए हैं और उसको भी छोटा छोटा पीस करके डाल रहे हैं। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी बनता है। आप बच्चों को भी खिलाइए, बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा। इसीलिए मैं ये रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। बहुत ही फेमस है सरस्वती पूजा का। और ये बूंदी का लड्डू है वो डाले, ऊपर से थोड़ा सा चीनी डाले हैं। तो इस तरह से आप बना करके खा सकते हैं। आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो मेरी बेटी को भूख लगता रहता है ना, तो मैं सोची कि चलो मैं उसके लिए मूढ़ी का लड्डू बना देती हूँ। मूढ़ी में हम लोग बोलते हैं, आप लोग मुरमुरा बोलते होंगे, कई जगह तो मुरमुरा ही बोला जाता है। तो शाम का पाँच बज रहा है, तो पूरा दिन भर का मैं ब्लॉग बनाई नहीं क्योंकि इतना टाइम मिल नहीं रहा था। आप लोग को बताया ना कि मैं अपना रूटीन एक सेट की हूँ, आप लोग साथ शेयर करूँगी तो आप लोग समझ में आएगा कि इतना बिजी शेड्यूल हो गया है। अट्ठाईस दिन का ही वो रूटीन है, वो लाइफ टाइम नहीं है, बस अट्ठाईस दिन के लिए फॉलो करें क्योंकि बहुत ही टफ है उसको फॉलो करना। तो मैं यहाँ पर मूढ़ी का लड्डू बना रही हूँ और पहली बार ये लड्डू बना रही हूँ, मतलब मुझे पसंद नहीं है इसीलिए, और हस्बैंड कभी बताया नहीं कि उनको पसंद है, तो मैं कभी जानने की कोशिश भी नहीं कि पता नहीं उनको पसंद है या नहीं है। लेकिन मेरी बेटी पड़ोसी के यहाँ खा कर के आई थी, तो वहाँ से आकर के बोली कि मम्मी मुझे भी खाना है, आप बना दो। तो मेरी बेटी है ना हमेशा फरमाइश करते रहती है, बस उसी के फरमाइश में मैं बनाते रहती हूँ। मेरा बेटा को खाने का कोई शौक़ नहीं है, तो मैं यहाँ पहली बार ट्राई कर रही हूँ। भाई मैं जानती नहीं हूँ, लेकिन हाँ मम्मी को मैं घर पे बनाते हुए देखती थी, जब भी मकर संक्रांति आता है ना उस टाइम पे हर साल बनता था। तो बस वो याद की और एक बार मम्मी से फ़ोन पे बात करके पूछ ली कि कैसे बनाते हैं लड्डू, आप बता दो। तो मम्मी बता दी। अब गुड़ काटना था तो हस्बैंड तो घर पे थे ही नहीं, और गुड़ काटने में मुझे बहुत मेहनत लग रहा था, तो किसी तरह तो मैं गुड़ तोड़ी छोटे छोटे टुकड़ों में और उसको चढ़ा दी। तो मम्मी बताई थी कि थोड़ा सा पानी डाल देना, तो मैं वही थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ। तो जैसा जैसा मम्मी बताई ठीक वैसे ही मैं बना रही थी, और थोड़ी सी डरी हुई थी पता नहीं बनेगा लड्डू या नहीं बनेगा या टूट जाएगा। तो बस ऐसे ही डर डर के मैं बना रही थी। तो दो पैकेट बंगाली मूढ़ी मैं हस्बैंड को बोली हूँ लाने के लिए। ये मूढ़ी बहुत मुश्किल से मिलता है यहाँ पे। यहाँ पे भेल वाला मूढ़ी जो होता है ना, हल्का मूढ़ी, वो मिलता है। ये बंगाली टाइप का मूढ़ी इधर बहुत मुश्किल से मिलता है, बहुत ढूंढना पड़ता है। तो मेरे हस्बैंड बाइक लेकर के गए थे ढूंढने के लिए, तब जा कर के ये मूढ़ी लाए थे। क्योंकि भेल वाला मूढ़ी से बनाएंगे तो मुझे लग रहा था कि वो अच्छा शायद नहीं बनेगा, कुरकुरा नहीं बनेगा। जब पहली बार बना रहे तो कुछ अच्छा बनाओ, नहीं तो बेटी को लगेगा कि मम्मी को तो कुछ आता ही नहीं है बनाने के लिए। तो बच्चों के खातिर हस्बैंड भी गए बाइक लेकर के, वो भी दूसरे से मांगे गए क्योंकि हमारे पास तो बाइक है ही नहीं, बाहर शहर में रहते हैं। तो यहाँ पे ज़्यादातर ट्रेन का ही यूज़ करना पड़ता है एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए, इसलिए बाइक हम लोग लिए नहीं। लेकिन अब हम लोग को महसूस होता है कि हाँ बाइक ले लेना चाहिए, क्योंकि स्टेशन से हम लोग का घर काफ़ी दूर है, तो ऑटो काफ़ी करना पड़ता है और सोच सोच करके जाना पड़ता है कि सब जाएंगे तो ज़्यादा पैसा खर्च होगा ऑटो में, तो बाइक रहेगा तो चलो हम लोग चारों कहीं भी जा सकते हैं। तो यहाँ पे मैं मूढ़ी का लड्डू तैयार कर रही हूँ। आदि आकर के बता रहा है कि बेटी बुला रही है, मतलब उसका नाम अनवी है, तो मैं अब लाडो नहीं बोला करूँगी, नहीं तो सब लोगों को लगेगा उसका नाम लाडो है, तो आप लोग भी लाडो लाडो बोलने लगेंगे। तो उसका नाम अनवी है। तो अनवी बुला रही तो टॉयलेट में बैठ गई थी। अब प्रॉब्लम ये है कि ये जो मूढ़ी का लड्डू मुझे बनाना है वो गरम गरम में ही बनाना है, तो अभी वो गर्म है तो मैं लड्डू बांध भी सकूँगी, क्योंकि मम्मी ने कहा था कि ये ठंडा हो जाएगा ना तो लड्डू बनेगा नहीं, तो गर्म रहेगा, हल्का गर्म रहेगा, तभी तुम उसको हल्का पानी हाथ को भिंगा करके तुम उसको बांधते रहना। लेकिन अब बार बार बेटा आकर के बोल रहा है कि नहीं मम्मी लाडो बुला रही बुला रही है, तो अब मैं बीच में फंस गई कि लाडो के पास जाऊंगी तो ये ठंडा हो जाएगा तो ये बनेगा नहीं। अब पहली बार बना रही थी तो रिस्क भी लेना नहीं था, तो मैं उसको समझा रही थी कि उसको बोलो कि वो मेरा वेट करे, मैं फटाफट बना करके आ रही हूँ, क्योंकि मैं थोड़ा सा ही बना रही थी, क्योंकि मुझसे ना गुड़ टूट नहीं रहा था, मतलब मुझे चेस्ट पेन का प्रॉब्लम होता है ना, लंग्स प्रॉब्लम है, तो मैं थोड़ा सा ही गुड़ का मैं आज मुढ़ी का लड्डू ट्राई कर रही थी फ़र्स्ट टाइम कि चलो पहले अच्छे से बना लेती हूँ, अब अगर अच्छा बन गया तो फिर नेक्स्ट डे मैं और बना लूँगी। तो इसी वजह से मैं बस थोड़ा सा ही लड्डू बना रही थी। लेकिन अब बेटी का बुलावा आ रहा था कि मम्मी आ जाओ, टॉयलेट में बैठी हुई थी, क्या मैं आप लोगों को ब्लॉग में बता रही हूँ, लेकिन क्या करूँ, मुझे ना फटाफट यहाँ पर बनाना था, इसीलिए ये चीज़ आपको बता रही हूँ कि बस थोड़ा सा बनाई और वो बार बार आवाज़ दे रही थी, तो मेरा ध्यान बार बार उधर ही जा रहा था कि जल्दी जल्दी बनाओ। और मुझे लगा नहीं था कि मैं पहली बार इतना अच्छा गोल गोल बना लूँगी, मुझे लगा था टेढ़े मेढ़े बनेंगे, थोड़े से लड्डू टूट जाएंगे, पर ऐसा कुछ नहीं हुआ। तो मैं बहुत खुश भी थी अंदर ही अंदर कि चलो लड्डू अच्छे बन रहे हैं। और एक बात आप लोगों से कहनी कि प्लीज़ इंस्टाग्राम पे ना आप सजेस्ट मत कीजिए उटपटांग चीज़ की व्यूज़ कैसे बढ़ानी है, क्योंकि मैं ना सही गलत में बहुत फ़र्क करती हूँ। मुझे सही तरीका ही लगता है कि हाँ अपना व्यूज़ को बढ़ाने के लिए यूज़ करो, कोई गलत तरीका मैं यूज़ नहीं करती हूँ। मतलब कई लोगों को लगता है ना यूट्यूबर हूँ तो व्यूज़ बढ़ाने के लिए कुछ भी गलत तरीका यूज़ करूँगी, तो ऐसा मैं नहीं करती हूँ, क्योंकि मेरे लिए मेरा जो ज़मीर कहता है वही मैं करती हूँ, जो ज़मीर गवारा नहीं करता वो काम मैं नहीं करती हूँ, चाहे वो व्यूज़ बढ़ाने के लिए ही क्यों ना हो। तो आज के ब्लॉग में बस इतना ही, मिलते हैं कल के नए ब्लॉग में। आप लोग अपना ख्याल रखिएगा, अच्छे से रहिएगा। Bye bye, take care, bye.